Shahid Kapoor ने फिल्म इंडस्ट्री में शुरुआत की थी एज अ बैकग्राउंड डांसर। उन्होंने dil to pagal hai में करिश्मा कपूर के बैकग्राउंड डांसर के रूप में डांस किया है और आगे चलकर वो Taal फिल्म में Aishwarya rai के बैकग्राउंड डांसर के रूप में भी नजर आए। लेकिन Aishwarya के साथ काम करने के एक्सपीरियंस को शाहिद ने सबसे गंदा एक्सपीरियंस बताया। शाहिद ने बताया कि क्यों जिस दिन ये गाना kahin aag lage lag जाए शूट होना था, वो दिन उनकी ज़िंदगी का सबसे ख़राब दिन था। Shahid Kapoor ने कहा कि जिस दिन ये सॉन्ग पिक्चराइज होना था, उस दिन वो जब सेट पर जा रहे थे तब रास्ते में उनका एक्सीडेंट हो गया था। वो बाइक पर थे और उनकी ज़बरदस्त भिड़ंत हो गई। इस एक्सीडेंट के बाद शाहिद बहुत घबरा गए और सेट जाने तक उनकी घबराहट ख़त्म नहीं हुई। शाहिद ने कहा कि मुझे ये टेंशन हो रही थी कि मैं ठीक से कर भी पाऊंगा या नहीं, क्योंकि गाने में कुछ अहम सीन्स थे जो शाहिद को करने थे, जैसे ऐश्वर्या को वाइट कपड़ा लपेटना, ये सारे सीन्स में वो पिक्चराइज होने वाले थे। उन्हें डाउट था कि ये सीन्स वो ठीक से कर पाएंगे या नहीं, लेकिन जब वो सेट पर पहुंचे उन्होंने खुद को संभाला और उन्होंने अपना काम शुरू किया। सब कुछ अच्छे से हुआ। लेकिन आज तक उन्हें ये मेमोरी है कि जो Aishwarya के साथ वाला गाना है, जो इतना सुपर हिट सॉन्ग है, वो दिन शाहिद की ज़िंदगी का अच्छा दिन तो है, लेकिन उस दिन को वो एक बुरे दिन के रूप में भी याद रखते हैं।